500 साल के बाद भारत की भव्य धरा पर एक ऐतिहासिक आयोजन संपन्न होने जा रहा है। 22 जनवरी के दिन अयोध्या के भीतर श्री राम मंदिर की प्रतिष्ठा का भव्य आयोजन होने जा रहा है। दीपावली हम हर साल मनाते हैं, घर घर दिए जलाए जाते हैं, लेकिन ये तो महादीपावली जैसा अवसर है कि 500-500 साल से हम जिनकी प्रतीक्षा कर रहे थे वह राम मंदिर का निर्माण हो चुका है और रामलला की प्रतिष्ठा होने जा रही है। हमारे लिए ये महादीपावली का अवसर है। मुझे बराबर याद है, आज से 40 साल पहले माननीय प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी रामशिला का पूजन करने के लिए अहमदाबाद पधारे हुए थे और उस समय परम पूज्य तपागच्छाधिपति गुरुदेव प्रेम श्रीश्वर जी महाराज साहब के पास माननीय प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी रामशिला लेकर के पधारे हुए थे और गुरुदेव ने बड़े भाव से वह शिला के ऊपर वासक्षेप किया था और समूचे जैन समाज को संकल्प करवाया था कि हम सबको कंधे से कंधा मिला करके राम मंदिर का निर्माण करवाना है। और वह घड़ी आ गई जिसकी प्रतीक्षा सालों से अनेक संत कर रहे थे, अनेक लोग कर रहे थे, अनेक महानुभाव कर रहे थे, अनेक साधु कर रहे थे कि वह घड़ी कब आए और हमारे सबके मन की जो वांछा है, जो इच्छा है, जो मनसा है, वो परिपूर्ण हो और राम मंदिर की भव्य प्रतिष्ठा हो। यह राम मंदिर राम मंदिर नहीं है, अपितु यह राष्ट्र मंदिर है। भारत के हर एक गांव में, हर एक कोने में एक राम मंदिर होता है, लेकिन यह जो अयोध्या में निर्माण हुआ है, अयोध्या में तैयार हुआ है, वह राम मंदिर नहीं अपितु राष्ट्र मंदिर है। एक ऐसा राष्ट्र मंदिर जहां भारत के हर एक इंसान की भावना जुड़ी हुई है, जहां की एक एक कण में, जहां की एक एक ईंट में एक एक इंसान की भावना जुड़ी हुई है, ऐसा यह राष्ट्र मंदिर है। और चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे जैन हो, सभी ने यह राष्ट्र मंदिर के निर्माण में अपना अद्भुत योगदान दिया है।
और जैन समाज भी पीछे नहीं रहा। जब बाबरी ध्वंस हुआ तब भी जैन समाज कंधे से कंधा मिला करके राम मंदिर के लिए तैयार था। जब रामशिला का पूजन हुआ तब भी जैन समाज कंधे से कंधा मिला करके राम मंदिर के निर्माण के लिए उत्सुक और उत्साहित था। और जब राम मंदिर के निर्माण की बात आई और जब योगदान देने की बात आई, जब द्रव्य से कुछ अर्पण करने की बात आई, तब भी जैन समाज और जैनाचार्य पीछे नहीं हटे। सभी ने अपने से हो सके उतना यह मंदिर में योगदान भी किया है। और इसीलिए मैं कहना चाहता हूं कि राम मंदिर मात्र राम मंदिर नहीं अपितु राष्ट्र मंदिर है। और माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी को और उनकी पूरी टीम को मैं अभिनंदन देना चाहता हूं समूचे जैन समाज की ओर से, सभी जैनाचार्यों की ओर से और खासकर परम पूज्य गच्छाधिपति आचार्य श्रीमद विजय कुलचंद्र सुरेश्वर जी महाराजा की ओर से अभिनंदन देना चाहता हूं कि आपने यह अद्भुत काम कर दिखाया है जो 500 सालों में जो कोई नहीं कर पाया। 500 सालों के संघर्ष का परिणाम आपने हम सबको दिलाया है। आपको जितना अभिनंदन दे उतना कम है। और मुझे बराबर याद है कि जब माननीय नरेंद्र भाई मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री थे और जब बार बार गुरुदेव गच्छाधिपति प्रेम सूरी दादा के पास दर्शन मंदन करने के लिए आते थे और तभी हर बार गुरुदेव श्री माननीय नरेंद्र मोदी जी को एक ही संदेश देते थे कि नरेंद्र भाई, हमारी एक ही भावना है कि आप दिल्ली जाइए और दिल्ली जाकर के जो हजारों लाखों करोड़ों हिंदुओं की आस्था का केंद्र है, ऐसे राम मंदिर का निर्माण करवाना है और यह आपके हाथों से ही लिखा है और यह आपके हाथों से ही होना है। और इसीलिए ऐसे एक जैनाचार्य नहीं, अनेक जैनाचार्य और ऐसे एक संत नहीं, हजारों संतों के आशीर्वाद से यह कार्य संपन्न हुआ है। मैं अभिनंदन करता हूं माननीय प्रधानमंत्री जी और उनकी पूरी टीम का। मैं अभिनंदन करना चाहता हूं वह साधु समुदाय का जिन्होंने सालों साल अपना खून पसीना एक करके, अपना खून पसीना बहा करके यह मंदिर के निर्माण में अपना अभूतपूर्व योगदान दिया है। मैं अभिनंदन करना चाहता हूं वह कार सेवकों का जिन्होंने अपनी जान जोखिम में डाल करके, जिन्होंने अपनी जान को दांव पर लगा करके, मैं अभिवादन करना चाहता हूं वह कार सेवकों का जिन्होंने अपनी जान जोखिम में डाल करके, जिन्होंने अपनी जान दांव पर लगा करके यह मंदिर के निर्माण में अपना अभूतपूर्व योगदान दिया है। और मैं आप सभी से ये कहना चाहता हूं कि 22 जनवरी के दिन जब यह प्रतिष्ठा होने जा रही है, 2024 का यह साल हमारे लिए अद्भुत बनेगा। 22 जनवरी 2024 के दिन जब मंगल प्रतिष्ठा होने जा रही है, मैं तभी आप सभी को आह्वान करना चाहता हूं कि हर घर में दीप जलाना है, हर मन में उत्साह को भरना है, हर घर को सजाना है, क्योंकि ये मात्र अयोध्या का त्योहार नहीं है, मात्र हिंदू समाज का त्योहार नहीं है, अपितु पूरे समूचे राष्ट्र का ये त्योहार है और राष्ट्र मंदिर का निर्माण होने जा रहा है।
पूरा एक एक इंसान कोई भी बाकी ना रह जाए, चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे जैन हो, हर एक व्यक्ति यह महोत्सव में जुड़े, यह आयोजन में जुड़े। और अंत में मैं इतना ही कहूंगा कि अपने भीतर में बैठे हुए रावण को मारना है। यह जब प्रतिष्ठा आ रही है तब हम क्या करेंगे, हमें एक ही काम करना है, हमारे भीतर में जो बुराइयों का रावण बैठा हुआ है उसको मारना है और हमारे भीतर में जो अच्छाइयों का राम बैठा हुआ है उसको जगाना है। यदि रावण को मार पाए और राम को जगा पाए तभी हमारी ये प्रतिष्ठा हमारे लिए सार्थक होगी। पुनः एक बार आप सभी को खूब खूब अभिनंदन।
प्रेम भक्ति, आराधना, प्रवचन के अद्भुत संगम से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें GuruPrem Mission की यूट्यूब चैनल को और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।